हलो विरिवान मैं हूँ आरजे करतिक 94.3 माय फेम से आप जिन्दगी में खुश हैं मुस्करा रहे हैं लेकिन पीछे पीछे परेशान भी हैं आज लाइफ की उस परेशानी को दूर करते हैं एक छोड़ी सी कहानी आपको सनाता हूँ एक बार एक देश पर दूसरे देश ने अटाक कर दिया इस देश की युद्धा के पास जादा वक्त नहीं था जादा सैनिक नहीं थे जादा हतियार नहीं थे इसने अपनी सेना को बलाया और कहा कि अब हमें रण में जाने की जरुरत आन पड़ी है लेकिन हम बहुत कम संक्या में हैं हमसे दस गुना बड़ी सेना दस गुना जादा हतियार सामने वाले देश के पास है इस युद्धा ने सोचा विजार किया प्लान बनाया सारे सैनिकों को सारे हतियार को जहाज में भरा और समुद्री रास्ते से उस रण में पहुँच गया जहाँ युद्ध होना था जब सारे सैनिक सारे हतियार सब कुछ उस जहाज से उतार लिया गया सामान तो इस युद्धा ने अपने सैनिकों से कहा कि इस जहाज को आग लगा दे सानिकों को समझनी आया है कि योध्धा क्या गह रहा है लेकिन ओर्डर था इसलिए उस जहाज को आग लगा देगी ये सब होने के बाद योध्धा ने फिर से अपने सानिकों को संबोधित किया और कहा कि अब आप देख रहे हैं कि पीछे जहाज जल रहा है अब हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है रण में लड़ने का विजय फ्राप्त करने का पीछे जाने के सारे रास्ते जला दिये गए है अब एक ही आप्शन है उसके बाद युद्ध हुआ और क्योंकि सानिकों के पास एक ही रास्ता था एक ही आप्शन था जी भर के लड़े पूरी ताकत से लड़े और अपने से दस गुना जादा ताकतवर देश को हरा दिया ये चोटी सी कहानी हमें लाइफ में बताती है कि पीछे जाने के सारे रास्ते जला दीजिए एक ही आप्शन रखिए वो है जीत जब आप ये डिसाइड कर लेंगे कि आपको ये करना है चाहे वो परसनल लाइफ की बात हो और प्रोफेशनल लाइफ की बात हो आप वो कर दिखाएंगे दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है जरूरत है तो सिर्फ पैशन की माइफम परकार्तिक आपसे यही कहता है कर दिखाएए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा और याद रखिए पीछे जाने के सारे रास्ते जला दीजीए अगर आप कुछ अच्छा सुन रहे हैं तो आप माइफम सुन रहे हैं चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं